महाभारत एक ऐसा महाकाव्य है जिसका हर एक किरदार अपने आप में आकरशक और रहस्यों से भरा है। यही नहीं हर छोटा बड़ा किरदार इस रूप में एक दूसरे से जुड़ा है कि आप किसी को नजर अंदाज नहीं कर सकते। यह लगभग असंभव है कि किसी शखस को इस महाकाव्य से जुड़ी हर बात मालूम हो। महाभारत से जुड़े कई ऐसे तथ्य हैं जो अब भी बहुत कम लोगों को मालूम है। आज हम आपको महाभारत से जुड़े ऐसे ही कुछ दिल्चस्प तथ्य बताने जा रहे हैं। दो श्री कृष्ण की एक और बहन सुभद्र भगवान श्री कृष्ण की बहन थी और यह तथ्य सभी जानते हैं। दिल्चस्प ये है कि उनकी एक और बहन थी जिसका नाम एकानगा था वह नंद और यशोदा की पुत्री थी। तीन एक लव्य का पुनर जन्म थे। श्री कृष्ण ने किया और वर्दान दिया था वह अगले जन्म में गुरु द्रोन को मार कर अपना बदला ले सकेगा। 4. महाभारत युद्ध में बच गया था। एक कौरव युद्ध सुही एक मात्र ऐसा कौरव था जिसने महाभारत के युद्ध में दुर्योधन का नहीं बलकि पांडवों का साथ दिया। साथ ही वह एक मात्र धृतर राष्ट्र का ऐसा बेटा भी था जो महाभारत के यु श्री कृष्ण की मृत्यू महाभारत युद्ध के 36 साल बाद हुई। श्री कृष्ण की पुत्री भानुमती से विवाह किया। श्री कृष्ण थे। शेशनाग ने पृत्वी के नीचे से अर्जुन के रथ के पहियों को पकड़ रखा था। ताकि इस महत्वपूर्ण युद्ध में एक पल के लिए रथ का संतुलन नहीं बिगड़े। हालांकि युद्ध के बाद यह रथ जल गया। अर्जुन के पूछने पर श्री कृष्ण ने बताया कि महारठी युद्धाओं के दिव्यबानों से यह पहले ही जल चुका था। और केवल इसलिए चल रहा था क्योंकि इस पर स्वयम वे बैठे थे और उपर पताका में हनुमान जी विराजमान थे। श्री कृष्ण ने कहा कि अब चुकी इस रथ का काम पूरा हो चुका है। इसलिए यह जल कर भस्म हो गया। अर्जुन की हुई थी दो बार मृत्यू। हम सब यही जानते हैं कि महाभारत युद्ध के बाद स्वर्ग जाने के रास्ते में हिमालय की गोद में अर्जुन की मृत्यू हुई। हालांकि एक और तथ्य है। इससे काफी पहले अर्जुन को उनके और मणिपूर की राजकुमारी चित्रांगदा के ही पुत्र बब्रुवाहन ने एक भयंकर युद्ध में मार गिराया। इसके बाद नागकन्या उलूपी अर्जुन को जीवन दिया। 10. युधिष्ठिर ने अपनी मा को दिया था। शापकर्ण दरसल कुंती के पुत्र थे और इस तरहे वे पांडवों में जेश्ठ थे। हालांकि इसकी जानकारी पांडवों को नहीं थी। सामने जाहिर करना होगा। इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।